इस कहानी के शुरू में हमें बताया जाता है कि दुनिया में अब चार परसेंट लोग म्यूटेंट बनकर पैदा हो रहे हैं, जिनके अंदर पैदा होते ही कुछ सुपर powers थी। जैसे किसी म्यूटेंट के अंदर अपने दिमाग से चीज़ों को कंट्रोल करने की सुपर पावर थी तो किसी के अंदर electricity कंट्रोल करने की पावर थी। कुछ ऐसे म्यूटेंट्स भी थे जो दूसरों का इलाज कर सकते थे और कुछ अपने हाथ से आग निकालने की सुपर पावर रखते थे। ये सभी लोग आम इंसानों के साथ घुल मिलकर रहते थे। गवर्नमेंट ने इन म्यूटेंट्स को इनकी powers की बेसिस पे रजिस्टर भी किया हुआ था और इन म्यूटेंट्स को इनकी powers के अकॉर्डिंग जॉब्स भी मिला करती थी। फिर वक्त गुजरा और इंसानों को ये म्यूटेंट्स बुरे लगने लग गए। उन्होंने म्यूटेंट्स का काम करने के लिए रोबोट्स बना लिए और ऐसे म्यूटेंट्स को जॉब्स मिलना बंद हो गई। म्यूटेंट्स का बुरा इस्तेमाल होना शुरू हो गया। इंसानों ने साइक नाम की एक ऐसी ड्रग बनाई जिनको म्यूटेंट्स की रीढ़ की हड्डी से निकाला जाता था। इस सब के बाद हमें Connor नामी एक लड़के को दिखाया जाता है जो एक म्यूटेंट था। उसकी मॉम भी उसी जैसी म्यूटेंट थी और उन्हें कैंसर था। Connor उन्हें लेकर काफी परेशान रहता था। म्यूटेंट्स को क्योंकि काम मिलना भी बंद हो चुका था, इसलिए Connor के पास अपनी मॉम का इलाज कराने के लिए पैसे नहीं थे। वो एक कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने के लिए आता है। उसके पास क्योंकि electricity को कंट्रोल करने की पावर थी, इसीलिए उसे घर पर वायरिंग करने का काम मिला था। लेकिन कुछ ही देर में यहाँ पर पुलिस ड्रोन्स आ गए थे जो ऐलान करते हैं कि जितने भी म्यूटेंट्स यहाँ काम कर रहे हैं वो सभी बाहर आ जाएं। बिना खास सर्टिफिकेट के ये म्यूटेंट्स अब मजदूरी भी नहीं कर सकते थे और यहाँ काम करने वाले कई म्यूटेंट्स में से एक म्यूटेंट के पास वो खास सर्टिफिकेट नहीं था। इस म्यूटेंट को अरेस्ट कर लिया जाता है और अपने आप को बचाने के लिए ये म्यूटेंट अपनी फायर वाली सुपर powers का इस्तेमाल करते हुए ऑफिसर्स पर हमला करके वहां से भागता है और इतने में ही आसमान में उड़ते हुए पुलिस ड्रोन्स के अंदर से दो रोबोट्स नीचे आकर फायरिंग करके उस म्यूटेंट को मार देते हैं। सीन कट होकर दिखाया जाता है कि पुलिस ने एक घर पर रेड किया है जहां म्यूटेंट की रीढ़ की हड्डी से Psyche नाम की ड्रग्स निकालने का काम चल रहा था। जो आदमी ये काम कर रहा था वो अपने आप को बचाने के लिए एक ऑफिसर को मारता है, पर फिर भी वो पकड़ा जाता है और पुलिस को ड्रग माफियाज को पकड़ने के लिए मीडिया से खूब कवरेज मिलती है। इसके बाद हम देखते हैं Connor की मुंह एक स्टोर में काम करती थी, फिर अपनी तबीयत खराब के चलते उनसे यहाँ नुकसान हो जाता है और मैनेजर उन्हें डांटने लग जाते हैं। इसी टाइम पर Connor उनके पास आता है और उस आदमी को अपनी powers के जरिए डरा देता है। उसकी मॉम ऑफिसर से माफी मांगते हुए अपने बेटे को वहां से लेकर बाहर निकल आती है और कार में Connor से कहती है कि तुम्हें अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना चाहिए, हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है सिवाय काम के, और मैं ये नहीं चाहती कि तुम अपने डैड की तरह कोई बुरा काम करो। इसलिए Connor अगले दिन मजदूरी के लिए चला जाता है, लेकिन अभी तक उन्हें कोई लेने नहीं आया था। इसी टाइम पर वहाँ एक रेड कलर की गाड़ी आती है। Connor का एक साथी उसे बताता है कि ये लोग गुंडे हैं और अगर हमने इनके साथ काम किया तो हम पुलिस के पंगों में भी फंस सकते हैं। लेकिन उस रेड गाड़ी में बैठा Gary नाम का आदमी जब Connor से ये कहता है कि उसे electricity कंट्रोल करने वाले एक म्यूटेंट की जरूरत है और वो छोटे से काम के लिए उसे दो सौ डॉलर देगा, तो Connor ना चाहते हुए भी उनके साथ चला जाता है। Gary इन सबको लेकर आता है एक बेस पर, जहाँ से इन्हें चोरी करनी थी, पर गेट में करंट दौड़ रहा था। Connor अपनी powers का यूज करते हुए यहाँ का सारा करंट खत्म कर देता है, जिसके बाद एक लड़की अपनी आग वाली पावर से यहाँ के लॉक को मेल्ट कर देती है और ये लोग बड़े ही आराम से चोरी करके वहाँ से भाग जाते हैं। भागते हुए उनके पीछे पुलिस के ड्रोन लग चुके थे। ये लोग अपनी गाड़ी को एक ब्रिज के नीचे छुपाते हुए उसके ऊपर से रेड कवर उतार देते हैं और ब्रिज के बाहर जाने पर ड्रोन्स इस गाड़ी को डिटेक्ट कर ही नहीं पाते। ड्रोन वहाँ से चला जाता है और ये सब एक क्लब में आते हैं, जहाँ इनके ग्रुप के लीडर यानी Gary को एक और टास्क मिलता है एक बैंक को लूटने का, जिसके बदले उनको काफी पैसे मिलने वाले थे। दिखाया जाता है कि पुलिस ऑफिसर अब उस पॉइंट पे है जहाँ पिछले दिन Gary और Connor ने चोरी की थी। पुलिस जान जाती है कि ये काम उसी माफिया गैंग का है जिनके पीछे वो काफी टाइम से पड़े हुए हैं और अब उनके गैंग को किसी electricity कंट्रोल करने वाले म्यूटेंट ने ज्वाइन किया है, जिसका अंदाजा उन्हें यहाँ के खराब हुए electricity गेट से लगा था। यहाँ Gary Connor की powers का अंदाजा लगाने के लिए उसे एक कार के अलार्म सिस्टम को बंद करने को कहता है। Connor के ऐसा करते ही वो लोग इस कार को चुरा कर एक बेस में पहुंचते हैं, जहां Gary Connor की ट्रेनिंग करना शुरू कर देता है। Connor को पच्चीस हजार डॉलर दिए जाते हैं। यहाँ Connor को ये भी पता चलता है कि Gary के पास अपने दिमाग से चीजों को कंट्रोल करने की पावर है, यानी वो भी एक म्यूटेंट है। इसके बाद ये लोग उसी बैंक पे जाते हैं जिसे इन्हें लूटना था। वहाँ के सारे सिक्योरिटी सिस्टम का पता चलाने के बाद ये लोग बैंक लूटने का एक प्रॉपर प्लान बनाते हुए आखिर एक दिन अपने पूरे गैंग के साथ इस बैंक को लूटने के लिए यहाँ पे पहुंच जाते हैं। Gary अपनी पावर से यहाँ की सभी चीजों को गिरा देता है और यहाँ के सिक्योरिटी ऑफिसर्स को भी पकड़ लेता है, जबकि दूसरी तरफ Connor अपनी electricity वाली पावर से यहाँ की तिजोरी खोल लेता है। लेकिन अफसोस अंदर तो पैसे ही नहीं थे, जो देख Gary को गुस्सा आ जाता है। वो आकर बैंक मैनेजर से पूछता है कि यहाँ के पैसे कहाँ गए। बैंक मैनेजर बताती है कि हर फ्राइडे को यहाँ के पैसे एक बड़ी ब्रांच में पहुँचा दिए जाते हैं। अब यहाँ सिर्फ पचास हजार डॉलर थे, जिसे ये लोग चुरा कर यहाँ से भागने का डिसाइड करते हैं। वो जैसे ही बैंक से बाहर निकलते हैं तो पुलिस के ड्रोन्स उनको पकड़ने के लिए यहाँ आए हुए थे। Connor अपनी तेज electricity powers का इस्तेमाल करते हुए ड्रोन को खूब बिजली के झटके देकर वहाँ से दूर फेंकता है और मौका पाते ही ये चारों यहाँ से भाग जाते हैं। Gary अब भड़का हुआ उस क्लब में आया था जहां वो माफिया के बंदे से मिलता है। वो उसे खूब सुनाता है कि तुम्हारे पास जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो गलत थी, वहां पर बिल्कुल पैसे नहीं थे, हमने इतना बड़ा रिस्क भी लिया और हमें मिले सिर्फ पचास हजार डॉलर और मैं जानता हूँ जिसमें से तुम मुझे कुछ नहीं दोगे। इनकी इन्हीं बातों के दौरान एक लड़की पीछे से माफिया के आदमी के ऊपर हमला करने आती है, जिसे वक्त रहते ही Connor देख चुका था। वो उसे करंट देकर वहाँ से खत्म करता है, जिसके बाद वो लड़की Connor को पकड़कर Connor को ही मारने वाली थी, पर पीछे से गार्ड उसे शूट करके मार देते हैं। Connor को बस हाथ पे छोटी सी चोट आई थी। क्लब में मौजूद एक लड़की उसके पास आकर उसका जख्म ठीक कर देती है, जिसे देखकर Connor बहुत हैरान होता है और वो कहता है कि तुम्हारे पास तो लोगों को ठीक करने की ताकत है, तुम इन बुरे लोगों के साथ क्या कर रही हो। इससे पहले कि वो लड़की को जवाब देती, एक गार्ड उसे बुलाने आ जाता है, ये कहते हुए कि तुम्हें बॉस बुला रहे हैं। यकीनन वो बॉस की फ्रेंड थी। Connor अब घर आ जाता है, जहाँ वो देखता है कि उसकी मॉम ने उसके संभाले हुए सारे पैसे देख लिए हैं। वो ये बात जान गई थी कि Connor अब कोई काम नहीं कर रहा, बल्कि बुरे कामों में लग चुका है। जिसका जवाब Connor देता है कि मॉम, मैं बस आपको ठीक देखना चाहता हूँ, इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़ जाए। अभी वो यही बात कह रहा था कि उसकी मॉम बेहोश हो जाती है। Connor उन्हें लेकर हॉस्पिटल जाता है, जहाँ डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि उसकी मॉम म्यूटेंट है और उसकी सारी powers उसके दिमाग को डैमेज कर रही हैं। वो हॉस्पिटल से बाहर निकलता है तो यहाँ उसे दो पुलिस ऑफिसर्स मिलते हैं। पुलिस स्टेशन आने के बाद वो उससे इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करते हैं और कहते हैं कि अब तुम्हें Gary के साथ देखा जाने लगा है, वो बुरे काम करता है और तुम लोग मिलकर चोरियां कर रहे हो आजकल। Connor कहता है नहीं, मैंने कोई बुरा काम नहीं किया, Gary सिर्फ मेरा दोस्त है। ये पुलिस वाले उसे बताते हैं कि कुछ दिनों बाद हम उन माफिया के पकड़े हुए ड्रग्स को जलाने वाले हैं, जिस माफिया के लिए Gary और तुम काम कर रहे हो। तुम्हें अगर उस माफिया के बारे में कुछ भी पता है, अगर तुम हमें बता दो तो तुम्हारी जान छूट सकती है। पर Connor जवाब देता है नहीं, मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानता। पुलिस इस मर्तबा उसे छोड़ देती है और वो अब क्लब के अंदर आता है, जहां माफिया का बंदा उसका दिमाग रीड करता है और ये बात पता चला लेता है कि उसने अभी तक पुलिस को कुछ नहीं बताया। Connor से कहता है कि मुझे पैसे चाहिए। वो माफिया का बंदा कहता है कि अगर तुम लोगों ने पुलिस वालों से वो ड्रग्स बचा ली तो हमें एक करोड़ डॉलर मिल सकते हैं, जिसमें से मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। Connor कहता है नहीं, ये तो पॉसिबल ही नहीं। जिस पर Gary कहता है हाँ, हम वो चोरी कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि अगर हमने ये काम कर दिखाया तो हमें आधे पैसे चाहिए होंगे, क्योंकि ये खतरों से भरा काम है। अगले सीन में दिखाया जाता है कि पुलिस वालों के पास वही ड्रग्स के बैग थे जिन्हें चुराने का Gary और Connor प्लान कर रहे थे। बहुत से सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ इन बैग्स को एक वैन में रखा जाता है और ऊपर से पुलिस के ड्रोन्स भी इस वैन के ऊपर नजर रख रहे थे। नो फ्लाई जोन में जब ड्रोन इसके ऊपर से हटते हैं तभी Gary और Connor अपने प्लान के ऊपर काम करना शुरू कर देते हैं। वो वैन के सामने एक ट्रक लाते हुए वैन को रोक लेते हैं। Gary अपनी चीजों को कंट्रोल करने वाली पावर से वैन के रोबोट्स को वैन से दूर करता है, जिसके बाद Connor इन रोबोट्स को अपने बिजली के झटके देकर बेहोश कर देता है। उनकी एक साथी जिसके पास फायर powers थी वो दरवाजे को मेल्ट करके दरवाजा खोलती है और अंदर से उन ऑफिसर्स को बाहर निकालती है जिनके पास ड्रग्स बैग थे। बैग्स के इनके हाथ में आते ही पीछे से माफिया के लोग Gary के ग्रुप मेंबर्स को मारना शुरू कर देते हैं। Gary को समझ नहीं आता कि उसके साथ क्या हो रहा था। इतने में ही ऊपर से रोबोट्स आकर माफिया के लोगों पर हमला शुरू कर देते हैं। Gary अपने एक साथी को बचाने के लिए Connor के साथ वहां से एक कार चुरा कर भाग जाता है। ये लोग पुलिस वालों को चकमा देकर भी दूर निकल चुके थे, पर अब काफी देर हो चुकी थी। उनका दूसरा साथी भी मर चुका था। असल में माफिया के उस आदमी ने इन लोगों को धोखा दिया था। वो सिर्फ ड्रग्स के बैग्स लेने के लिए इनका इस्तेमाल कर रहा था और इसी सारी वजह से Connor भी गुस्से में था।
वहाँ पुलिस स्टेशन में पुलिस भी इस सारे वाकये की इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। एक ऑफिसर के मुताबिक ये सारा काम माफिया ने करवाया था और उसे लग रहा था कि वहाँ जितने भी मर्डर हुए हैं वो सब Connor ने किए हैं। पर दूसरा ऑफिसर ये बात जानता था कि वो एक किलर नहीं है। Connor भी उसी ऑफिसर को मैसेज देकर मिलने के लिए एक होटल में बुलाता है और वो ऑफिसर को सारी सच्चाई बता देता है कि माफिया के उस आदमी ने ही सभी गार्ड्स को मरवाया था, साथ ही मेरे ग्रुप के मेंबर्स भी मर गए हैं। और ये सुनकर ऑफिसर कहते हैं कि तुम्हें अपने आप को पुलिस के हवाले कर देना चाहिए। Connor इस सब के बाद बोलता है कि हाँ तुम ठीक ही कह रही हो, मैं भी शायद अपने डैड की तरह क्रिमिनल बनता जा रहा हूँ और मुझे अब यही करना चाहिए। Connor ने अब उस माफिया के आदमी की सारी इन्फॉर्मेशन भी पुलिस को दे दी थी, जिसको हासिल करने के बाद वो फौरन ही उसके क्लब के ऊपर हमला कर देते हैं। वो आदमी अपनी ड्रग्स को बचाकर यहाँ से भागता है, जबकि यहाँ पुलिस ऑफिसर्स उसके काफी सारे साथियों को मार चुके थे। पीछे के जिस रास्ते से वो भाग रहे थे, Gary वहाँ आकर अपने ही लीडर को गोली मार देता है। उसका राइट हैंड जब Gary पर हमला करने की कोशिश करता है तो Gary ने अपनी पावर से उसकी भी गन गिरा दी थी, पर ये आदमी भी एक म्यूटेंट होने की वजह से बहुत ताकतवर था। वो जब Gary के कंट्रोल में नहीं आ रहा था तो पीछे से Connor आकर उसे अपनी electricity की पावर से जख्मी कर देता है। पर इस आदमी को ज्यादा फर्क नहीं पड़ा था। वो अब Gary और Connor दोनों को ही गिराकर एक ही वक्त में मारने वाला था और उस टाइम पर Gary अपने चाकू को उसकी आंख में घुसा देता है। उसकी ताकत को कम करने के लिए यहाँ Connor दोबारा उसके ऊपर बिजली से हमला करता है, जिसके बाद आखिर उसकी मौत हो जाती है। जिसके बाद Gary जाता है अपने बॉस के पास और अपनी पावर से उसका गला दबाते हुए उसे मार देता है और कहता है कि ये था सिर्फ मेरे साथियों को मारने का बदला। या माफिया के साथ में की जो दोस्त थी जिसके पास किसी को भी ठीक करने की ताकत थी, Connor उससे कहता है कि मेरे साथ चलो, मेरी मॉम बीमार है और तुम उन्हें ठीक करना। ये लड़की Connor को अपना बाजू दिखाती है। बाजू पे वही जख्म था जो उसने Connor का ठीक किया था। इसका मतलब कि वो लड़की किसी को भी ठीक नहीं कर सकती थी, बस उसकी बीमारी खुद पर ले सकती थी। लेकिन Connor को इस चीज से फर्क नहीं पड़ता। वो उसे लेकर अपनी मॉम के पास हॉस्पिटल में आ जाता है। ये लड़की उसकी मॉम का कैंसर अपनी बॉडी में लेना शुरू कर देती है। इससे उसे बहुत दर्द हो रहा था। वो एक जोरदार चीख मारती है और यहाँ Connor का भी दिल पिघल जाता है। वो कहता है बस रहने दो, रुक जाओ और मुझे माफ कर दो, तुम चली जाओ यहाँ से। थोड़ी देर में Connor की मॉम को होश भी आ चुका था और Connor उनसे बैठा बातें कर रहा था, जबकि दूसरी तरफ अब Gary ने अपने बॉस के मरने के बाद माफिया डॉन से हाथ मिला लिया था, यानी अब ये सारा ड्रग्स का बिजनेस खुद संभालने वाला था। सीन अब कट होता है और हमें कुछ महीनों बाद का सीन दिखाया जाता है जहां Connor की मॉम मर चुकी है। हमें पता चला है कि उसने सभी बुरे काम छोड़ दिए हैं क्योंकि वो ये सारे काम अपनी मॉम के इलाज के लिए कर रहा था। और सेकंड पार्ट में इसी कहानी के पाँच साल बाद का वक्त दिखाया जाता है जहां Connor एक जेल से निकला है। पता चला है कि Gary के बुरे कामों की वजह से Connor को जेल जाना पड़ा था, हालांकि वो सभी बुरे काम छोड़ चुका था। और इस टाइम जेल से बाहर निकलने पर Gary उसे पिक करने आया था, जो उससे कहता है कि तुम मेरे लिए जेल गए, ये एहसान मैं हमेशा याद रखूंगा, इसके बदले तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। जिस पर Connor जवाब देता है कि तो फिर ठीक है, आइंदा मुझे अपनी शक्ल कभी मत दिखाना। ये सुनते ही Gary गुस्से में वहाँ से जा चुका था, जिसके अगले सीन में हमें बताया जाता है कि जिस तरह पहले रोबोट सभी म्यूटेंट्स को पकड़कर मार दिया करते थे, इसी वजह से अब म्यूटेंट्स की सेफ्टी के लिए के नाइन रोबोट्स बनाए गए हैं। ये डॉग्स जैसे दिखने वाले रोबोट्स अपने दुश्मनों को मारते नहीं थे, बल्कि उनके पाँव पे हमला करके उन्हें गिरा देते थे। और अगर उनका दुश्मन हाथ ऊपर करके सरेंडर कर देता था तो वो उन्हें और कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाते। इन रोबोटिक डॉग्स पर electricity और आग का कोई असर नहीं था। ये सब यहाँ खड़ी एक मिया नामी बच्ची भी देख रही थी, जिसका भाई Gary के लिए ही ड्रग सेल करता था। वो Gary से मिलकर Gary को अपनी सुपर पावर्स दिखाता है, क्योंकि वो चाहता था कि वो ड्रग्स बेचने के अलावा और भी बुरे कामों में इन्वॉल्व हो। पर यहाँ Gary की गार्ड उसे बुरी तरह उठाकर गिराती है, जो चीज उसे काफी गुस्सा दिला चुकी थी। खैर, अगले सीन में दिखाया जाता है कि Gary अपने कुछ लोगों को पैसों का एक बैग किसी ठिकाने पर पहुंचाने को कह रहा है। वो लोग पैसों का बैग लेकर एक कचरे के डब्बे में डाल देते हैं, जो चीज मिया का भाई देख चुका था। वो यहाँ से पैसे निकाल लेता है और इससे पहले कि वो इन्हें चुरा कर यहाँ से भाग पाता, पुलिस की एक कार यहाँ आकर रुकती है, जिसके अंदर वही ऑफिसर जो था जिसे पहले हम के नाइन रोबोट्स को इंट्रोड्यूस करवाते हुए देख चुके हैं। उसे जब पता चलता है कि यहाँ पैसे नहीं है तो वो अपने लोगों से कहता है कि मुझे इस चीज से फर्क नहीं पड़ता, मुझे बस अपना हिस्सा चाहिए और ये बात Gary तक पहुँचा दो। इनकी इन्हीं बातों के दौरान एक पुलिस ऑफिसर यहाँ पर मिया के भाई को देख चुका था। अपने आप को बचाने के लिए वो लड़का यहाँ से भागता है और ऑफिसर जो उसके पीछे अपना के नाइन रोबोट छोड़ देता है। भागते भागते अभी लड़का गिर चुका था। वो हाथ उठाकर के नाइन के सामने सरेंडर कर देता है, लेकिन जो के कहने पर फिर भी के नाइन उसे एक खास ड्रग देकर मार चुका था। ये सब उसकी बहन मिया भी देख चुकी थी और इसीलिए के नाइन मिया पर भी हमला कर देता है। सीन कट होकर अब हमें Connor को दिखाया जाता है, जो एक कम्युनिटी सेंटर में सफाई का काम करता है। यहीं पर उसे एक पुराने पुलिस ऑफिसर मिलने के लिए आते हैं, जो उसे बताते हैं कि तुम तो Gary की जगह जेल चले गए थे और तुम्हारे पीछे उसने शहर में Psyche ड्रग का एक बहुत बड़ा बिजनेस कर लिया है। यहाँ तक कि उसने पुलिस के बड़े ऑफिसर्स को भी साथ मिला लिया है। मैं चाहता हूँ कि तुम उन्हें पकड़वाने में मेरी मदद करो। पर Connor ऑफिसर को ये कहते हुए साफ मना कर देता है कि मैं अब उनके साथ काम नहीं करता और ना ही मेरे पास उनकी कोई जानकारी है। यहाँ Connor जो अपने कम्युनिटी सेंटर के बाहर से सफाई कर रहा था, उसे एक कैबिन के अंदर मिया डरी हुई दिखाई देती है। वो उसे लेकर अंदर आ जाता है। कम्युनिटी सेंटर की मालिक मिया से बात करती है और इन्हें पता चलता है कि रात में मिया के भाई को पुलिस डॉग्स ने मार दिया। Connor को उस बात पे यकीन नहीं हो रहा था क्योंकि वो डॉग ऐसा काम नहीं करते थे। यहाँ न्यूज में वो लोग देखते हैं कि मिया के भाई के ही मरने की खबर चल रही थी और ऑफिसर जो सबको बता रहे थे कि वो लड़का ड्रग की ओवरडोज लेने की वजह से मर गया। मिया गुस्से में टीवी बंद कर देती है और Connor से कहती है, नहीं, ये झूठ बोल रही है, वो ड्रग्स नहीं लेता था। अभी Connor तो उसकी पावर्स देख के ही हैरान था और तभी मिया बोलती है कि मुझे सुनाई दिया है कि यहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स पहुंच चुके हैं। ये दोनों पुलिस से बचने के लिए अब बिल्डिंग के भी पिछले रास्ते से भागते हैं, लेकिन पीछे से पुलिस के ड्रोन्स के अंदर से रोबोट्स इनको पकड़ने के लिए उतर चुके थे, जिनके ऊपर Connor अपनी electricity पावर से हमला करके उन दोनों को ही तोड़ देता है और मिया ऊपर चलने वाले ड्रोन को अपनी पावर से बंद कर देती है। ये लोग भागकर एक रेस्टोरेंट में जाते हैं और यहाँ Connor Gary को मिलने के लिए बुलाता है। Gary उससे पूछता है कि क्या बात है, तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? जिस पर Connor जवाब देता है कि मुझे किसी को इस शहर से बाहर निकालना है, वो भी पुलिस की नज़रों से बचाते हुए। Gary कहता है, मैं जान वही लड़की ना जो तुम्हारे पीछे बैठी है, जिसका भाई मेरे लिए ड्रग्स बेचने का काम करता था, उसने मेरे और मेरे पार्टनर्स के दरमियान में चोरी की और ऑफिसर्स के हाथों वो मारा गया। ये सब इस लड़की ने भी देख लिया है और ऑफिसर इस लड़की को ढूंढ रही है। इस लड़की की सुपर powers भी कमाल की हैं। Connor हैरान था कि Gary को ये सारी बातें कैसे पता है। Gary कहता है, वो सब तुम छोड़ दो, तुम इस लड़की को सेफ रखना चाहते हो और इसकी जिम्मेदारी मैं ले लूंगा, लेकिन इसके लिए इसके दिमाग से वो मेमोरी निकालनी पड़ेगी जिसमें इसके भाई को पुलिस ऑफिसर्स ने मारा था, नहीं तो पुलिस वाले इसे पकड़ कर मार देंगे। ये लोग इस बच्चे को लेकर अब एक ऐसी औरत के पास आती है जो मियाँ का हाथ पकड़कर उसके भाई की मेमोरीज को उसकी यादों से मिटाना शुरू कर देती है। Connor कहता है कि हमने तो सिर्फ एक याद मिटाने की बात की थी और तुम सारी बातें मिटाने चले हो, जिस पर वो औरत कहती है कि एक याद नहीं मिट सकती, सारी यादें मिटाना जरूरी है। Connor ऐसा नहीं चाहता था, वो ये सब बंद करने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तो Gary का एक आदमी अपनी आंख से उसके ऊपर हमला कर देता है, जिससे बचने के लिए Connor उसका हाथ जैसे ही ऊपर करता है तो ऊपर लगे हुए पानी के पाइप फट जाते हैं। ऐसे मियाँ की यादें मिटाने का सिलसिला रुक जाता है और दूसरी तरफ Connor बहुत ज्यादा गुस्से में आ चुका था। वो Gary से इस बुरी चाल का बदला लेने के लिए यहाँ पानी के अंदर करंट छोड़ देता है। Gary के साथ उसके सभी साथियों को बहुत बुरा करंट लगता है और अब वो मियाँ को लेकर अपनी बॉस के पास आ जाता है। मियाँ इस टाइम Connor से नाराज थी और उसकी बॉस मियाँ का गुस्सा ठंडा करने के लिए उसे कहती है, मैं जानती हूँ Connor को, वो एक अच्छा आदमी है, हाँ बस कभी कभार कुछ बुरे काम कर जाता है, लेकिन मैं जानती हूँ कि तुम उसे इसके लिए माफ कर दोगी। इसी टाइम इन लोगों के ऊपर पुलिस वाले नजर भी रख रहे थे। ऑफिसर जो इनकी लोकेशन Gary को बता देते हैं, जो इनकी गाड़ी को एक पुल के नीचे रोक लेता है। वो यहाँ पर मियाँ को मारना चाहता था। Connor उससे कहता है कि तुम मेरे एहसान का बदला इस बच्चे को मार कर ले रहे हो, इस बच्चे को मारने से पहले तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा। Gary उसे मारने के लिए गन तानता है, लेकिन अपने इतने पुराने दोस्त को वो मार नहीं पाता। देखते हैं कि ऑफिसर जो ने दो रोबोट्स के जरिए इनके ऊपर नजर रखी हुई थी। जब वो ये देखता है कि Gary अपने दोस्त Connor को नहीं मार पाया तो वो इन सब को मारने का हुक्म दे देता है। ये रोबोट्स वहाँ गोलियां चलाते हैं जिससे Gary के सभी साथी मारे जाते हैं और साथ ही Connor की बॉस भी जख्मी हो जाती है। ये लोग अगर कुछ ही देर यहाँ और रुकते तो मारे जाते। ये इकट्ठे यहाँ से निकलने का फैसला करते हैं, जिस दौरान Connor की बॉस मारी जाती है। मियाँ और Connor को लेकर Gary अपने घर आता है। यहाँ मियाँ के कहने पर Connor Gary का इलाज करता है, जिसके बाद Connor मियाँ से कहता है कि लाइफ में बड़े बड़े हादसे हो जाते हैं, लेकिन हमें ऐसे हार नहीं माननी चाहिए। वैसे भी मेरे पास एक और भी ऐसा बंदा है जो हमारी मदद कर सकता है। ये लोग अब उस पुलिस ऑफिसर के पास जाते हैं जिसने Gary और ऑफिसर जो को पकड़ने के लिए पहले Connor से मदद मांगी थी। ऑफिसर अब Connor से कह रहे थे कि जो को पकड़ना इतना आसान नहीं है, उसके पीछे पॉलिटिशियंस और ड्रग माफिया है जो उसे इतनी आसानी से फंसने नहीं देगा। Connor से पूछता है कि आखिर कोई तो ऐसा रास्ता होगा जिससे हम उसे पकड़वा पाए। तब मियाँ कहती है, हाँ एक रास्ता है, उसके के नाइन डॉग हर चीज रिकॉर्ड करते हैं, हम उन रिकॉर्डिंग्स के जरिए उसके बुरे कामों को लोगों तक ला सकते हैं।
तब Gary इन्हें बताता है कि जो के पास उसका एक पर्सनल के नाइन डॉग भी है और उसी ने ही मिया के भाई को मारा था। अगर उसकी सारी मेमोरी को किसी डिवाइस में ट्रांसफर कर दे तो उनका काम बन सकता है। ये लोग अब एक प्लान बनाते हुए जो के घर जाते हैं। वो जो की मिसेस से कहते हैं कि हम लोग इलेक्शन कमेटी से आए हैं, जो आने वाले दिनों में पॉलिटिक्स में आना चाहता है। इसी सिलसिले में हमें जो से कुछ काम है। इतने में जो भी घर आ जाता है और इन लोगों को यहाँ देखकर वो काफी शौक था। जो भी मजबूरन अपनी वाइफ के सामने उनके साथ अच्छा बिहेव कर रहा था। दिखाया जाता है कि मियाँ उसके बेस के लॉक को कंट्रोल करके उसके बेस में जा चुकी है। वो यहाँ जो कि के नाइन रोबोट को भी अपने कंट्रोल में करती है और उसके इस एक्शन का पता जो कि ऑफिस में भी चल जाता है। जो लोग ये खबर देने के लिए जो कि घर कॉल करते हैं, ये कॉल रिसीव करने के लिए जब जो की वाइफ उनके पास से उठकर जाती है तो यहाँ पर जो जल्दी से नीचे पड़ी हुई नाइफ से Gary के ऊपर हमला कर देता है। पर Gary उसे अपनी पावर से दूर करते हुए कहता है कि मैं पहले से ही जानता था कि तुम म्यूटेंट हो और आम इंसान बनने का नाटक करते हो, पर अफसोस कि जो म्यूटेंट्स अपनी powers यूज नहीं करते उनकी powers आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती हैं, इसीलिए उनका चाकू नीचे गिर जाता है और वो लोग यहाँ से चले जाते हैं। जो अपने ऑफिस की कॉल के बाद जैसे ही नीचे अपनी बेस में जाता है तो उसे वहाँ उसका डॉग नहीं मिलता। उसका डॉग तो ये लोग चुरा कर ला चुके थे। जहाँ मियाँ अब अपनी powers के जरिए उसके डॉग की मेमोरीज में से अपने भाई के मरने की फुटेज के साथ साथ जो के और भी बुरे कामों की फुटेजेस देख लेती है। ये लोग इस डॉग को लेकर अब Gary की बेस में आ चुके थे, जहाँ जाते ही Gary के आदमी Connor और मियाँ को पकड़ लेते हैं। ये सब Gary की चाल थी। वो सिर्फ मियाँ और Connor का इस्तेमाल करके उस डॉग को हासिल करना चाहता था जिसमें ऑफिसर जो के खिलाफ सबूत थे। ऑफिसर जो उससे उसके ड्रग्स बिजनेस का आधा प्रॉफिट ले लिया करते थे, पर अब उसके पास जो के खिलाफ सबूत थे जिसका इस्तेमाल करते हुए वो जो को ब्लैकमेल कर सकता था। नीचे जो भी अपनी पूरी फोर्स के साथ आ चुका था, जिसके बाद Gary उसके के नाइन रोबोट की सर को छोड़कर पूरी बॉडी लेकर जाता है और कहता है कि पकड़ो अपना रोबोट, इसका सर अब मेरे पास है जिसमें तुम्हारे खिलाफ सबूत हैं और अब तुम मुझे ब्लैकमेल नहीं कर सकते। ये सुनते ही जो चाकू से उसके ऊपर हमला कर देता है। Connor Gary के बंदों से कहता है कि जल्दी से वो सर मेरे हवाले कर दो, अगर वो लोग यहाँ आ गए तो तुम लोग कुछ भी नहीं कर पाओगे। ये सुनते ही Gary के लोग उन्हें के नाइन रोबोट का सर दे देते हैं, पर फोर्स अब यहाँ तक आ चुकी थी। Connor अपनी electricity की पावर से इन लोगों के ऊपर हमला करता है, जिस हमले से इनको कुछ भी नहीं होता। तभी ऑफिसर्स यहाँ Gary के लोगों को मारना शुरू कर देते हैं और Connor वक्त रहते ही मियाँ को लेकर यहाँ से भागने लगता है। लेकिन अब ऑफिसर्स इनके पीछे अपना के नाइन रोबोट छोड़ देते हैं, जो के नाइन रोबोट अब Connor पर हमला कर चुका था। Connor उसे अपनी electricity की पावर से मारने की कोशिश करता है, जिससे इस रोबोट को कुछ भी नहीं होता। ये डॉग अब Connor को ड्रग की ओवरडोज देकर मारने वाला था कि तभी मियाँ उस डॉग को अपने कंट्रोल में कर लेती है। इतने में ही पीछे से पुलिस ऑफिसर एक नए के नाइन डॉग के साथ आ जाता है, जिसके ऊपर मियाँ अपने कंट्रोल किए हुए के नाइन डॉग से हमला करवाती है। वो पुलिस ऑफिसर इस दौरान लगातार इनके ऊपर गोलियां चला रहा था। मियाँ अपने कंट्रोल के डॉग से उस ऑफिसर को भी मारने का कह देती है, जो डॉग चंद ही मिनट में ड्रग की सारी डोज देकर उसे मार देता है। पर दिखाया जाता है कि उस ऑफिसर की एक गोली मियाँ को भी लग चुकी थी। मियाँ को बचाने के लिए Connor जल्दी से उसे उठाते हुए बिल्डिंग से नीचे आ जाता है। इस वक्त पर एक और के नाइन डॉग उनके ऊपर हमला करने वाला था, लेकिन तभी यहाँ पर जख्मी Gary अपनी पावर से उस रोबोट को रोक लेता है। Connor यहाँ इशारा करके एक न्यूज़ रिपोर्टर को बुलाता है और उसके कैमरा में मियाँ की पावर्स का यूज करते हुए जो के डॉग की सभी मेमोरीज डाल देता है। अब पूरा शहर जो के बुरे कारनामे देख रहा था, जहां वो पहले कहा करता था कि उसके के नाइन रोबोट किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन इन्हीं के नाइन रोबोट्स ने बहुत से लोगों की जान ली हुई थी, जो ने बहुत से लोगों को मरवाया था और और भी बहुत से बुरे काम किए थे, जो सारी चीजें उसकी वाइफ ने भी अब देख ली थी। जो अब ये सब कुछ देखकर Connor को शूट करने वाला था, लेकिन यहाँ पर भी Gary अपनी पावर से उसके हाथ को कंट्रोल कर लेता है और वो पुलिस ऑफिसर जो Connor की मदद कर रहा था वो यहाँ आकर जो को अब अरेस्ट कर चुका था। जिसके बाद सीन यहीं से कट होकर कुछ माह बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ Connor अब दोबारा से कम्युनिटी सेंटर में सफाई का काम करने लगा है। अब यहाँ पर काफी बच्चे भी आते हैं और यही हमें मियाँ भी देखने को मिलती है। दूसरी तरफ जो कभी उसके बुरे कामों की सजा मिल चुकी थी और ये खबर न्यूज पर Gary जेल में देख रहा था, जो सुन वो काफी खुश था और यही दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।